कुत्ते विभिन्न स्थितियों में काट सकते हैं और यह याद रखना महत्वपूर्ण है कि किसी भी कुत्ते में काटने की क्षमता होती है, चाहे उनकी नस्ल या आकार कुछ भी हो। कुत्तों के काटने के सामान्य कारणों को समझने से सुरक्षा को बढ़ावा देने और ऐसी घटनाओं को रोकने में मदद मिल सकती है। यहाँ कुछ सामान्य स्थितियाँ हैं जहाँ कुत्ते काट सकते हैं। डर या खतरा। कुत्ते तब काट सकते हैं जब उन्हें खतरा, डर या डर लगता है। यदि कुत्ता किसी व्यक्ति या किसी अन्य जानवर को खतरे के रूप में देखता है, तो वह खुद को बचाने के लिए रक्षात्मक प्रतिक्रिया के रूप में काटने का सहारा ले सकता है। दर्द या बीमारी, दर्द या बेचैनी में कुत्ते रक्षात्मक प्रतिक्रिया कर सकते हैं और जब कोई प्रभावित क्षेत्र को छूता या पहुँचता है तो काट सकता है। कुत्तों को धीरे से और देखभाल के साथ संभालना महत्वपूर्ण है, खासकर अगर वे घायल हो गए हैं या स्वास्थ्य समस्याओं का सामना कर रहे हैं। सुरक्षात्मक वृत्ति, कुत्ते स्वाभाविक रूप से अपने क्षेत्र, संसाधनों और परिवार के सदस्यों की रक्षा करते हैं। यदि उन्हें अपनी संपत्ति या प्रियजनों के लिए खतरा महसूस होता है, तो वे सुरक्षात्मक व्यवहार प्रदर्शित कर सकते हैं, जिसमें काटना भी शामिल हो सकता है। समाजीकरण का अभाव, जिन कुत्तों का पर्याप्त सामाजिकरण नहीं हुआ है, वे नई या अपरिचित स्थितियों में चिंतित या भयभीत महसूस कर सकते हैं। यदि वे किसी चीज या किसी व्यक्ति से मुठभेड़ करते हैं, जिसे वे जोखिम की कमी के कारण खतरे के रूप में देखते हैं, तो वे रक्षा तंत्र के रूप में काटने का सहारा ले सकते हैं। प्रोवोकेशन या आक्रामकता, जिन कुत्तों के साथ गलत व्यवहार, दुर्व्यवहार या कठोर प्रशिक्षण विधियों का सामना किया गया है, वे काटने सहित आक्रामक व्यवहार प्रदर्शित कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त, यदि किसी कुत्ते को छेड़ा जाता है, परेशान किया जाता है या उकसाया जाता है, तो वो आत्मरक्षा के साधन के रूप में आक्रामकता और काटने का जवाब दे सकता है। प्री ड्राइव, कुछ कुत्तों में एक मजबूत शिकार ड्राइव होती है, विशेष रूप से कुछ नस्लें शिकार या शिकार का पीछा करने के इतिहास के साथ। कुछ परिस्थितियों में एक कुत्ते की सहज ड्राइव उन्हें लोगों सहित तेजी से चलती वस्तुओं को काटने या नोचने के लिए प्रेरित कर सकती है। संसाधन की रखवाली, कुत्ते तब काट सकते हैं जब उन्हें लगता है कि उनके मूल्यवान संसाधन, जैसे कि भोजन, खिलौने या हड्डियाँ, को धमकी दी जा रही है या ले जाया जा रहा है। रिसोर्स गार्डिंग एक सुरक्षात्मक व्यवहार है जिसमें एक कुत्ता अपनी मूल्यवान वस्तुओं पर कब्जा बनाए रखने के लिए आक्रामकता प्रदर्शित करता है। चौंकाने वाली प्रतिक्रिया, कुत्तों के पास एक प्राकृतिक चौंकाने वाली प्रतिक्रिया होती है और अगर वे गार्ड से पकड़े जाते हैं या आश्चर्यचकित होते हैं, तो वे काटने से सहज रूप से प्रतिक्रिया कर सकते हैं। ये तब हो सकता है जब कोई सोते हुए या आराम कर रहे कुत्ते से अचानक या अप्रत्याशित रूप से संपर्क करता है। मातृ संरक्षण, पिल्लों के साथ मां कुत्ते अत्यधिक सुरक्षात्मक हो सकते हैं और यदि उन्हें कोई खतरा महसूस होता है या यदि उन्हें लगता है कि उनकी संतान खतरे में है तो वे काट सकते हैं।
माँ कुत्तों और उनके पिल्लों को जगह देना और उन कार्यों से बचना महत्वपूर्ण है जिन्हें धमकी के रूप में माना जा सकता है। रफ हैंडलिंग या मिसहैंडलिंग, कुत्ते काट सकते हैं अगर उन्हें मोटे तौर पर संभाला जाता है, दर्दनाक क्रियाओं के अधीन किया जाता है, या इस तरह से रोका जाता है जिससे असुविधा होती है। दुर्व्यवहार में कुत्ते के कान या पूंछ को खींचना, गलती से उन पर कदम रखना, या बातचीत के दौरान अत्यधिक बल लगाना शामिल हो सकता है। प्रशिक्षण या सामाजिक सीमाओं का अभाव, जिन कुत्तों को उचित प्रशिक्षण नहीं मिला है और जिनके पास स्पष्ट सीमाएँ नहीं हैं, वे उचित व्यवहार को नहीं समझ सकते हैं। इससे भ्रम या हताशा हो सकती है, जो कुछ स्थितियों में काटने तक बढ़ सकती है। चिकित्सा या व्यवहार संबंधी मुद्दे, अंतर्निहित चिकित्सा स्थितियों वाले कुत्ते, जैसे तंत्रिका संबंधी विकार या हार्मोनल असंतुलन, काटने सहित आक्रामक व्यवहार प्रदर्शित कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त, भय आधारित आक्रामकता या बाध्यकारी विकार जैसे कुछ व्यवहारिक मुद्दे काटने की प्रवृत्ति में योगदान कर सकते हैं।